नमस्कार आप देख रहे हैं कापिटल टीवी मैं हूँ आपके साथ कांची बंसल गुजरात के वलसाट शहर से एक संसनी के इस मामला सामने आया है 71 साल की एक महिला ने अपने पती की हत्या कर दी और इस हत्या के वज़ा सुनेंगे तो और भी हैरान हो जाएंगे यह रिपोर्ट देखिए पतनी ने पती पर लकड़ी के डंडे से हमला किया और पती वही पर गिर गया फिलहाल पुलिस ने आरोपी महिला को गिरफतार कर पूछताच शुरू कर दी है महिला के भतीजे ने पुलिस को बताया कि ये दोनों आए दिन आपस में छोटी-छोटी बातों को लेकर जगरते थे महिला के भतीजे ने कहा कि होली के दिन चाची यानि लक्ष्मी पटेल मंदिर गई थी जब वह घड लोटी तो उसके पती ने उस पर किसी आदमी से मिलने का रोप लगाते हुए गाली गलोज शुरू कर दी घड लोटने के बाद दोनों में जगडा शुरू हो गया साथ ही पती ने महिला पर कांच की बोतल से हमला कर दिया हाना कि लक्ष्मी ने खुद को इस हमले से बचा लिया पर गुस्से में उसने भी अपने पती के सर पर लकडी के मोटे डंडे से हमला कर दिया जिससे मौके पर ही उसकी मौत हो गई पुलिस ने बताया कि वुजूर्ग आदमी को शक था कि उसकी पतनी का किसी के साथ अफेर चल रहा है इस बारे में परिवार के सदस्यों ने कई बार समझाने की कोशिश भी की लेकिन 78 साल के रिटायर्ड इंजिनेर अमरित लाल ने समझने की कोशिश ही नहीं की नतीजा ये हुआ कि बार-बार दोनों के बीच लड़ाई होती रही बताया जा रहा है कि अमरित लाल और लक्ष्मी पटेल 15 साल पहले मुंबई से वलसाड शिफ्ट कोई थे दमपत्ती की दोनों बेटियां शादी शुदा है और अमेरिका और दुबई में बस कई है ये खबर वाके में हैरान कर देने वाली है एक तो जिस उमर में पती पतनी को एक दूसरे की सबसे ज़्यादा जरूरत होती है उस उमर में ऐसे जगड़े और हत्या की खबर और उपर से उस हत्या की वज़ा अफेर्ट सुनकर ही समझ में नहीं आता कि आखिर ये कैसे हो सकता है अभी के लिए बस इतना ही आप देखते रहे हैं कैपिटल टीवी नमस्कार अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करे हमारे चानल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुर्णे के लिए शुक्रिया